नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज मैं आपको Excel me Marksheet को बनाना सिखाऊंगा कि कैसे आप Excel के विभिन्न फॉर्मूलाओं का यूज कर कर आप आसानी से Marksheet को बना सकते हैं और उन फॉर्मूलाओं को आसानी से सीख सकते हैं। आइए देखते हैं। मैंने यहाँ पे एक फॉर्मेट तैयार किया है जिसमें मैंने सभी subject, total, percentage, division, grade और Result और maximum marks in this subject आपके किसमें हैं, ये सब यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है। आइए हम करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि जो ए बी सी डी करके लिखा हुआ है इसको कहते हैं रो। ये हो गई हमारी रो। जो वन टू थ्री फोर करके रहे इसे कहते हैं कॉलम। जैसे मैं आपको एक सेल बताता हूँ, जैसे ये यहाँ पे लिखा हुआ है अंकित कुमार, इस सेल का नाम हो गया कि ये है बी, बी इसका हो गया रो नंबर, कॉलम है थ्री, तो ये हो गया बी थ्री, ये हो गया सेल नंबर कि बी थ्री है। आइए हम आगे देखते हैं कि जैसे हमें सब्जेक्ट्स का Total निकालना है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ Total, ठीक हो गया। तो हमें सबसे पहले लिखना है इक्वल, इक्वल लगाने के बाद हमें लिखना है फॉर्मूला, हम इनका Total करना है, हम लिखेंगे एस यू एम सम, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, हम रेंज सेलेक्ट करेंगे, हमारे सब्जेक्ट कहाँ से हैं, सी थ्री से लेकर जी थ्री तक, इनको हम सिलेक्ट करेंगे रेंज को। रेंज सिलेक्ट करने के बाद हम एंटर करेंगे तो हमारा Total आ जाएगा। Total आने के बाद हम इसी फॉर्मूला को नीचे तक कॉपी कर देंगे ड्रैग कर कर, तो सभी हम जितने हमारे सब्जेक्ट्स हैं उनका Total आ जाएगा, जितने हमारे स्टूडेंट्स हैं उन सबका Total हमें मिल जाएगा। आइए Percentage निकालते हैं। Percentage निकालने के लिए हम सबसे पहले इक्वल का साइन लगाएंगे। इक्वल का साइन लगा के हमारा जो Total है यहाँ पे उसको सिलेक्ट करेंगे, उस सेल को एस थ्री आ गया, डिवाइडेड बाय हम करेंगे, हमारे Total सब्जेक्ट है फाइव, तो मतलब फाइव हंड्रेड हो गया इंटू हंड्रेड। अगर हम करेंगे तो हमारी Percentage निकल जाएगी। Percentage निकलने के बाद हम नीचे तक सेल्स को कॉपी कर देंगे, सब में फॉर्मूला अप्लाई हो जाएगा, सबकी Percentage हमारे पास आ गई। Percentage आने के बाद हमें निकालना है Division. Division निकालने के लिए हमें If formula का यूज करना पड़ेगा। इसमें हम सिक्सटी से अबव होगी तो फर्स्ट Division, फोर्टी फाइव से अबव होगी तो सेकंड Division, और फोर्टी फाइव से नीचे होगी तो थर्टी थ्री से ऊपर और फोर्टी फाइव से नीचे होगी तो हमारी आ जाएगी third division, then fail F आ जाएगा। सबसे पहले हम लिखेंगे इक्वल, इक्वल लगाने के बाद If लिखा, If लगाने के बाद ब्रैकेट लगाया, ब्रैकेट लगाने के बाद हमने Percentage वाला सेल को सिलेक्ट किया I three, फिर हमने ग्रेटर देन का साइन लगाया इक्वल, हमें लिखना है यहाँ पे सिक्सटी, सिक्सटी लिखने के बाद कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद हम यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा लगाएंगे, उसमें लिखेंगे फर्स्ट, फर्स्ट लिखने के बाद इन्वर्टेड कोमा फिर लगाएंगे डबल इन्वर्टेड कोमा, यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कोमा लगाने के बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद हम फिर If लिखेंगे, then अगर आपकी ये वैल्यू ट्रू है तो फर्स्ट आएगा, अगर then fail है तो क्या आएगा, हम उसके लिए आगे लगाएंगे If ब्रैकेट सेल हमने लिखा I three, cell लगाने के बाद ग्रेटर देन का साइन फोर्टी फाइव से अगर अबव है, comma inverted comma second bracket inverted comma आ जाएगा, नीचे कोमा आएगा। फिर अगर then अगर ये वैल्यू फॉल्स है तो क्या होगा, if bracket I three greater than या equal thirty three comma inverted comma third inverted comma close bracket close comma, comma लगाने के बाद then जो वैल्यू हमारे पास बचेगी हम उस पर एफ लिख देंगे फेल। ये हो गया। हमने यहाँ पे जितने If use किए हैं हमें उतने कोमा यहाँ पे यूज, उतने ब्रैकेट हमें यहाँ पे यूज करने हैं, वन टू एंड थ्री, तो तीन ही हम ब्रैकेट लगा देंगे और इसको क्लोज कर देंगे, then value हमारी आ जाएगी, फर्स्ट आ गया। ऐसे ही हम फॉर्मूला को कॉपी कर देंगे नीचे तक, तो हमारा सभी हमें डिवीजन्स सभी सब्जेक्ट्स की मिल जाएंगी, किस स्टूडेंट की कौन सी डिवीजन है। अब Grade निकालने के लिए Grade में हम ये करते हैं कि सेवेंटी फाइव से अबव होगा तो ए Grade, सिक्सटी या सिक्सटी से अबव होगा तो बी बी Grade, सिक्सटी या सिक्सटी से अबव होगा तो बी Grade, अगर फोर्टी फाइव या फोर्टी फाइव से अबव होगा तो C grade, then D grade, बाकी जो बचेगा हमारे पास। इक्वल If ब्रैकेट, हमने सेल को सिलेक्ट कर लिया है यहाँ पे Percentage वाले को, greater than equal seventy five bracket inverted comma, फिर इन्वर्टेड कोमा, यहाँ पे हमने ए लिख दिया, इन्वर्टेड कोमा क्लोज, फिर कोमा If लगाएंगे हम, If लगाने के बाद हमने लगाया ब्रैकेट, ब्रैकेट लगाने के बाद हमने सेल को लिखा और I three आ गया और ग्रेटर देन या इक्वल सिक्सटी और कोमा, कोमा लगाने के बाद single inverted double inverted comma B, B लगाने के बाद फिर double inverted comma bracket if bracket I three, I three लगाने के बाद आपने देखा हमने ग्रेटर देन और इक्वल फोर्टी फाइव, Comma double inverted comma C से फिर डबल इन्वर्टेड कोमा क्लोज किया हमने, comma double inverted comma then D, बाकी जो बचेगा वो हमारी सभी डी आ जाएगा वैल्यू। जितने हमारे पास If लगाए थे हमने उतने ही हमें ब्रैकेट लगा के हमने क्लोज कर दिया। फॉर्मूला को कॉपी कर दीजिए, Grade हमारी आ जाएगी। अब Result, हमें Result कैसे निकालना है। Result निकालने के लिए हमारे पास टोटल फाइव सब्जेक्ट हैं, तो इसमें हम If के साथ साथ Count if का फॉर्मूला भी यूज करेंगे कि अगर आपके मार्क्स थर्टी थ्री से अबव हैं सभी सब्जेक्ट में तो आप Pass हैं। अगर थर्टी थ्री से अगर आपके दो सब्जेक्ट में आपके थर्टी थ्री से कम मार्क्स हैं तो आप फेल हैं। अगर एक सब्जेक्ट में आपके थर्टी थ्री मार्क्स से कम है तो आपकी ग्रेस है। अब यहाँ पे हमने इक्वल लगाया, If लगाया, ब्रैकेट Count if use किया। Count if करने के बाद ब्रैकेट, ब्रैकेट करने के बाद हमने रेंज सेलेक्ट की, यहाँ पे सी थ्री से जी थ्री तक रेंज हमने सेलेक्ट कर दी। यहाँ पे रेंज सेलेक्ट करने के बाद हमने कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे कि हमने यहाँ पे double inverted comma greater than या equal thirty three double inverted comma equal, हमने यहाँ पे ब्रैकेट लगाया। ब्रैकेट लगाने के बाद हमने इक्वल लगाया यहाँ पे फाइव, क्योंकि हमारे यहाँ पे पाँच सब्जेक्ट हैं। इतना करने के बाद हमने कोमा लगाया। अगर then value हमारी, अगर ये वैल्यू फेल होती है, इक्वल यहाँ पे आ जाएगा, तो हम यहाँ पे अगर ये वैल्यू हमारी ओके हो जाती है कंडीशंस, तो यहाँ पे Pass लिख के आपका आ जाएगा। अगर आप पाँच सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट से ऊपर हैं आपके। If bracket Count if bracket, हम यहाँ पे सिलेक्ट की रेंज, रेंज सेलेक्ट कर लेंगे सेल्स की, सी थ्री से जी थ्री तक, comma double inverted comma greater than या इक्वल, यहाँ पे less than thirty three double inverted comma bracket close greater than या लेस देन टू, अगर दो या दो सब्जेक्ट से ज़्यादा हैं तो then value fail.
अदर देन जो बचेंगे हमारे उन सब में क्या होगा, ग्रेस आ जाएगी। अगर ये वैल्यू ट्रू नहीं होती तो देन फॉल्स। बाकी हमारे पास जो होगा ग्रेस आ गई, जितने हमने If use किए हैं उतने हम ब्रैकेट यूज करेंगे और इक्वल कर देंगे और फॉर्मूला को नीचे तक कॉपी कर देंगे। हमारे पास आ गई डिटेल कि पास देन ग्रेस या फेल। अब maximum marks in this subject हमें कैसे लिखना है, इक्वल लगाना है, मैक्सिमम लिखना है, सेल्स की रेंज सेलेक्ट करनी है जिसमें से आप निकालना चाहते हैं कि कहाँ से रेंज क्या है सिलेक्ट की सब्जेक्ट्स की, कहाँ से कहाँ तक जो हमने ये सिलेक्ट किया है इसमें से जो हाईएस्ट नंबर्स होगा वो आ जाएगा हमारे पास। उसको अदर सेल्स में कॉपी कर दिया, सभी सब्जेक्ट्स में हमें मिल गए यहाँ पे कि मैक्सिमम मार्क्स किस सब किस स्टूडेंट के हैं किस सब्जेक्ट में। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो कृपया मेरे channel को Suscribe करना ना भूलें। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई बेसिक फार्मूला या एक्सेल से रिलेटेड कोई फार्मूला ना आ रहा हो आप कृपया कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई दूंगा और आपको फार्मूला को अच्छी तरीके से समझाऊंगा। Thank you.